वुए बस को इमप्रेस करने के लिए बहुत जादा मेहनत करते हैं और बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं हालक यह उनकी पोइंट और फ्यू से अच्छा हो सकता है लेकिन बस के पोइंट और फ्यू से यह अच्छा नहीं है ऐसे में आपका boss defensive हो जाएगा आपको हमेशा अपने से position में उपर वाले लोगों को superior feel कराना चाहिए ये feel कराना चाहिए कि वो boss है तो कि भले से ही आप boss को impress करने के लिए ही अच्छा काम कर रहे हो लेकिन boss को हमेशा अपने position का डर रहेगा इसलिए या तो वो आपको fire कर सकता है या तो आपकी growth ही रोग देगा अब author कहते हैं आपके friends से ज़्यादा आपके enemies आपको फैयदा करा सकते हैं जोकि अक्सर दोस्त आपकी growth देखके जलने लगते हैं हाला कि वो ये सो करेंगे कि वो खूस है तेकिन कहीं न कहीं उनके mind में जरूर होगा कि ये मुझसे आगे क्यों निकल गया इसलिए आपको ये सीखना जरूरी है कि आप enemies से कैसे काम करवाओ क्योंकि कई बार आपकी दूस्मन ही आपके सबसे अच्छे दोस बन सकते हैं क्योंकि वो आपका trust गेन करना चाहते हैं और आपको ये भरोसा दिलाने के लिए कि वो आपके friend है वो आपको कोई भी काम कर देंगे और अगर उन्होंने आपको धोका भी दे दिया तो इससे भी आपको ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आप जानते ही थे कि वो आपका दूस्मन है तो ये है power का दूसरा law law 3 conceal your intention आपको कभी भी अपने action किसी दूसरी इंसान को नहीं पताना चाहिए चाहे वो आपका friend हो या आपके employees हो क्योंकि अगर किसी इंसान को ये पता है कि आप क्या करने वाले हो और वो आपको पसंद नहीं करता तो ये जाहिर सी बात है कि वो आपको रोकनी की कुशिस करेगा और इसमें वो काम्याब भी हो जाएगा जो इंसान अपने secrets छुपा नहीं सकता उसके life में successful होने के chances बहुत कम हो जाते हैं क्योंकि अक्सर आपके आसपास वाले लोग ही आपको रोक लेते हैं तो दोस्तों imagine करो अगर आपने अपने दुसमन को ये बता दिया कि आप उस पे कैसे attack करोगे तो ऐसे में वो और भी जाना चौकरना हो जाएगा और double power से आप पे attack करेगा तो अपने intention कभी भी किसी को मत बताओ चानक के नवी यही कहा है law 4 always say less than necessary कम बोलना एक power की तरह है क्योंकि जिल लोग कम बोलते हैं उनकी words की value दूसरों की नजर में बढ़ जाती है और इससे आपके ये भी फायदा होता है कि आप कुछ फाल्तू की बात नहीं करोगे क्योंकि अक्सार जो लोग ज़्यादा बात करते हैं वो अपने action और अपने intention वो लोगों को बता देते हैं सांस सांस वो ये भी बता देते हैं कि वो फीचर में क्या plan कर रहे हैं जिससे लोगों की expectation बढ़ जाती है उनसे तो आपके words बहुत ज़्यादा important है इससे सोंस समझ के ही use करना चाहिए क्योंकि आपके words अगर किसी को आपका सबसे अच्छा friend बना सकते हैं तो आपके words किसी को आपका सबसे बड़ा दुस्मेन भी बना सकते हैं किसी भी politician के लिए किसी भी एक्टर के लिए किसी भी इंसान के लिए उसकी reputation ही सब कुछ होता है आपने अक्सर ये line सुनी होगी अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो society वाले क्या कहेंगी ये reputation ही है जो लोगों से कुछ काम करवाती है और यही आपकी सबसे बड़ी power है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं अगर एक बार लोगों ने आपके बारे में एक गलत image बना ली तो उस image को लोगों के mind से हटाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो हमेशा अब ये reputation का खयार रखो अगर आप किसी तरह लोगों के attention को grab कर सकते हो तो ये आपके लिए एक power की तरह होगा आज की time पे लोग इतने ज़्यादा fashion करते हैं different different hair style और hair color कराते हैं और महुत से expensive चीज़ बाय करते हैं जो personally मुझे तो पसंद नहीं है लेकिन लोगों के ये attention को grab करती है आप उस इंसान पे ज़्यादा गौर नहीं करोगे जो एक bike पे आया है लेकिन आप उस इंसान को ज़्यादा focus दोगे जो BMW की new car में आया है तो attention matter करता है आपकी value को बढ़ाने के लिए और आपको powerful feel कराने के लिए law no.7 get other to do the work for you but always take the credit निकॉला टेसला एक बहुत अच्छा example है इसका author कहते हैं आपको हमेशा दूसरों से काम करवाना चीए लेकिन उसका credit खुद ही रखना चीए ये आपको powerful बनाएगी और इसके लिए आपको ना तो time और energy की wastage होगी Thomas Edison ने निकॉला टेसला को काम पे रखा और इसके लिए उन्होंने उसे pay किया जिससे बहुत सारे invention का credit सिर्फ Thomas Edison को चला गया जो निकॉला टेसला ने create की थी अगर निकॉला टेसला उसे खुद event करते और उसका पूरा credit खुद रखते तो इससे ना सिर्फ वो पूरा credit ले पाते बलकि उससे उससे भी ज़्यादा पैसे मिलते जितना Thomas Edison ने उन्हें दिये आज ही टाइम पे भी बहुत लोग यही कर रहे हैं वो अपनी सबसे valuable चीज मतलब time को बचाने के लिए अपने काम को outsource करते हैं तो आप भी उन चीजों पे focus करो जो आपको ज़्यादा value देती हैं और बाकी काम को outsource करो लेकिन उसका पूरा credit खुद लो law number 8 make other people come to you use bet if necessary आप कभी भी directly ही अपने दुस्मन पे वार मत करो बलकि उसे अपने pass लाओ उसे चारा दो और उसे पहले react करने दो इससे situation आपकी control पे आ जाएगी और अकसर आपकी दुस्मन हरबड़ी में कोई गलत फैसला जरूर लेंगे जिससे आपकी पकड़ और भी मजबूत हो पाएगी और आप उसे एक ही वार में अपने दुस्मन को हरा पाओगे law number 9 win through your action never through your argument हमेसे याद रखो कभी भी आप argument करके बहस करके जीत नहीं सकते क्योंकि अगर आपको जीतना है तो आप action लीजी अपने action के through उन्हें गलस साबित कीजी क्योंकि जब आप बाते करना छोड़के action लेते हो और action के through अपनी बात को साबित करते हो तो ऐसे में आप और भी ज़्यादा powerful लगते हो और society में लोग आपको powerful मानते हैं जब Steve Jobs को company के लिए खत्रा मान कर उन्हें खुद की company से निकाल दिया गया तब उन्होंने ये proof करने के लिए कि वो better है उन्होंने किसी से जगड़ा या argument नहीं किया बलकि उन्होंने खुद की company pixel बनाई जिससे indirectly उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो किसी से कब नहीं है law number 10 infection, avoid the unhappy and unlucky दोस्तों मैंने आपने कई वीडियोस में कहा है कि अक्सर unsuccessful लोग unsuccessful लोगों के साथ ही रहना चाहते है और इसलिए वो अपने life में कामियाब नहीं हो पाते इसके opposite successful लोग, successful लोगों के साथ रहते है growth mindset वाले लोगों के साथ रहते है हमाई success बहुत ज़्यादा depend करती है कि हम कुन लोगों के साथ रहते है क्योंकि author कहते है जिन 5 लोगों के साथ हम रहते हैं हम धीरे-धीरे उनकी तरह ही बन जाते हैं अगर वो गरीब है तो धीरे-धीरे वो अपनी mentality आप भी हावी कर देंगी अगर वो highly successful है तो इससे भी आपको एक great mindset मिलेगा जो बहुत ज्यादा matter करता है आपको powerful बनाने के लिए तो हमेशा उन लोगों को avoid करो जो unhappy और unlucky है जो हमेशा रोते रहते हैं और blame करते हैं साई दुनिया को कि उनकी situation खराद है law number 11 learn to keep people depend on you जो इसनान आप पे dependent होता है मतब समझाओ कि वो आपके control में है अगर लोगों को आपकी जरुवत महसूस नहीं होगी तो या तो वो आप पे attack करके आप से आगे निकल जाएंगे या तो अपनी life से आपको eliminate कर देंगे सो हमेशा लोगों को अपने अंदर dependent रखो जिससे आप और भी ज़दा powerful बन सको क्योंकि जो लोग आप पे dependent है वो कभी ये नहीं चाहेंगे कि आप हारो या आप पीछे रहो क्योंकि इससे सबसे यह नुकसान उन ही कहोगा तो पावर में रहने का यह 11 नियम लोग लोग ये समझते हैं कि आप बहुत ज़दा चलाक हो तो वो कभी भी आपको अपना secret नहीं बताएंगे और वो आपसे डरे हुए feel करेंगे तो इसके लिए author कहते हैं आपको honesty दिखानी होगी आपको लोगों को ऐसा feel कराना पड़ेगा कि आप सच में उनकी care करते हो और कभी-कभी उनसे छोटे-मोटे secret भी share कर दो चाया जूट ही हो लेकिन वो उनका trust गेंड करने में आपकी मदद करेंगे Law No.13 When asking for help, appeal to people's self-interest, never their mercy and gratitude आज कल की selfish दुनिया में साध ऐसा बहुत कम ही लोग होंगे जो यह याद रखेंगे कि आपने past में उनकी help की थी लेकिन अगर आप उन्हें एक reason दे दो अपनी help करने का उन्हें एक reason दे दो कि उन्हें क्या फायदा हो सकता है तो वो कभी भी आपकी help करने के लिए पीछे नहीं हटेंगे आप असानी से एक win-win situation create करके एक ऐसी situation जिससे आप कई ही नहीं उनका भी फायदा हो और हाँ इस law को use करके आप बहुत ज़्यादा powerful हो सकते हो क्योंकि इस law को अच्छे से use करने के बाद आपको हमेसा help करने के लिए लोग खड़े रहेंगे कभी भी आप ये expect मत करो कि आपने उनके लिए अच्छा किया था इसलिए वो भी आपका अच्छा करे law no.14 post as a friend work like a spy कौन इंसान आपको किस टाइप धोका दे दे इसका कोई भी भरोसा नहीं हो सकता इसलिए आप जब भी अपने friend बनाते हो या जो भी आपके friend है कोशिस करो कि आप उनके secret उनके fears और उनके emotion को जान पाओ उन्हें ये feel कराओ कि आप उनके सबसे अच्छे friend हो साथ साथ उन पे जासुसी भी करो it means उनके emotion के बारे में जानो कि वो किस टाइप कैसे आप feel करते है और वो किसी से डरते है ये law आपको control देगी एक बहुत ही powerful और friendship बेल्ड करने के लिए साथ साथ आपके friend कभी भी आपको धोका नहीं देंगे और हमेंसा आपकी मदद के लिए साथ में रहेंगे क्योंकि आप उनके emotion को control करके उन्हें खुद भी control कर सकते हो और फोर्स के साथ आप पर attack करेगा और आप हार जाओगे तो अगर आप अपने दुस्मन पर attack करते हो तो उसे totally destroy करो उसे पूरी दर से खतम कर दो जिससे वो recover ही ना कर पाए और इसका सबसे अच्छा तरीका होगा ये आप उससे ही हाथ मिला लो उसे अपना दोस बना लो या उसके mind में honesty ये belief create कर दो यही तरीका है आपको अपने दुस्मन को totally खतम करने का आपने खुद भी कभी ये गौर किया होगा तो लोग हमारे पास नहीं होते हम उनकी ज़्यादा respect कर पाते हैं उनने ज़्यादा miss करते हैं क्योंकि अगर आप हमें से available रहते हैं सभी के लिए तो इससे दो चीज होगी इससे आपकी value कम हो जाएगी और दूसरा लोग किसी न किसी तरीके से आपका advantage देने की कोसिस करेंगे तो सायद इसलिए कोई actor या artist जब कोई event या किसी के साधी में जाता है तो वो तूरत भी वापिस आ जाता है क्योंकि वो power में रहने की इस law को जानता है कि जितने ज़्यादा आप लोगों के लिए present रहोगे आपकी value उतनी ज़्यादा कम होगी law number 17 keep other in suspended terror author कहते हैं आपको unpredictable रहना चाहिए जिससे कोई भी ये पता ना लगा सके कि आपकी intention क्या है अक्सर हमारी आदते ही ये जाहिर कर देती है कि हमारा next move क्या है जिससे कुछ clever लोग हमारा फायदा उठा सकते हैं तो आप अपने life में कुछ ऐसे unpredictable कोई ऐसे action लोग जिससे लोग हरान हो जाए जैसा लोगों ने expect ना किया हो आपसे जिससे अगर कोई आपके लिए प्लान कर रहा है या आपका फायदा उठाने की कोशिस कर रहा है तो उसे ये बास समझ आ जाए कि आप कभी भी कुछ भी कर सकते हो लोग नमबर 18 Do not build fortresses to protect yourself Isolation is dangerous आपका ये सूचना बहुत बड़ी ब्योक्यूफी है कि अगर आप अकेले हो जाओगे तो आप ज़्यादा powerful होगे बलकि ऐसे में आप और भी ज़्यादा कमजूर हो जाओगे और आपको कोई भी दुस्मन आपको असानी से हरा सकता है तो हमें सब भीड का हिस्सा बने रहो ये थोड़ा अलग sound जरूर करता है बट ये सही है जब आप भीड में रहोगे तो आप ज़्यादा safe खेल सकते हो और भीड में आपके हारने के chances बहुत कम हो जाते है अब इसके कई अलग-अलग meaning हो सकते है और अलग-अलग field के लिए अलग-अलग meaning हो सकता है आपके आस-पास ही ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो आपसे नफरत करते होंगे जो आपसे जलते होंगे और आपका बुरा चाहते होंगे तो ऐसे में आप सोच सकते हो कि मैं एक महल बनानूं उस महल में अकेले रहूं चारो तरफ से बंद करके जिससे कोई भी आप पर हमला ना कर पाए बट ऐसे में आपके और भी ज़्यादा खत्रा है तो कि अकेले रहने पर कोई भी आपको नॉर्मली टारगेट करके आपको हरा सकता है इसलिए आप भीड में रहो और भीड में रहते हुए अपना काम चुपचाप करते जाओ ऐसे में आपको ढूनना और आपको हरा पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा फ्लाव नमबर 19 Know who you are dealing with Do not offend the wrong person इस दुनिया में तरह तरह की लोग है और अगर इस दुनिया में अच्छे लोग है तो इस दुनिया में बहुत बूरे लोग भी है तो आपको फालतु में कभी भी किसी से फंगा निलने चीए तो कि कौन इंसान कैसा निकल जाए इसका कोई भी भरूस्व नहीं है और ऐसे में अगर आप किसी गलत इंसान से भेड़ गये जो पावर में आपसे बड़ा है तो सायद इसकी वज़े से आपको बहुत साई प्रॉबलम जहिलने पड़ सकते हैं अगर मैं अपनी point of view से कहूं तो किसी से कभी भी argument मत करो अगर आपको लगता है कि बात argument तक जा रही है तो वहाँ से चुप चाप उठके चले जाओ यह ज़्यादा better है इससे कि आप उससे argument करे जा रहे हो इससे और कुछ नहीं होता बस आप अपना दुस्मन बना लेते हो आप कभी भी किसी से ये वादा मत करो कि मैं ये कर दूँगा तुम फिकर मत करो हाँ यह हो सकता है कि आप अपने commitment को पूरा करो लेकिन आपको इस दुनिया में सिर्फ एक ही इंसान के commitment को पूरा करना चाहिए और मेरे point of view से वो इंसान है आप खुद तो कि अगर आप किसी दूसरे को commitment करते हो और अगर आपने उसे पूरा कर दिया तो वो उसे एक challenge की तरह लेगा यह हो सकता है वो आपकी growth से आपकी success से जलने लगे दूसरी तरफ अगर आप उसे नहीं कर पाए तो वो आप पे हसेगा और society भी आप पे हसेगी और आपकी बातों और आपकी commitment को हलके में लेगी तो सिर्फ अपने आप से commitment करो और उस commitment को सच में पूरा करो ऐसा नहीं कि बस आपने बस बोल दिया और फिर भूल गए क्योंकि यह आपकी power को कम करता है अगर आप ऐसे इंसान हो जो कोई commitment करता है और उस commitment को किसी भी हाल में complete करता है तो ऐसे में society आपको बहुत powerful मानेगी सांसात वो आप से सीखेगी और आपकी तरह ही बनना चाहेगी law number 21 play a sucker to chess a sucker seem dimer than your mark इस दुनिया में सब इंसान अपने आपको सबसे ज़्यादा smart समझता है लेकिन smart इंसान सिर्फ वही है जो अपने आपको बेवकूफ कह सकता है अब यह line थोड़ी contrary and जरूर है क्योंकि अगर जो smart होगा वो अपने आपको बेवकूफ क्यों कहेगा वो ऐसा इसलिए कहेगा क्योंकि वो जानता है कि सब कोई अपने आपको intelligent और smart समझते है तो ऐसे में आप उनका फायदा उठा सकते हो यह बताकर कि वो आपसे ज़्यादा smart है यह simple mind trick है कि अगर आप बेवकूफ नजर आते हो तो लोग कभी कभी आपको अपनी सबसे ज़्यादा important secret भी आपको बता देते हैं जिससे आप अपने लिए उसे use कर सकते हो तो trick यह है कि हमेशा उस इंसान से कमजोर नजर आओ जिसके साथ आप प्ले कर रहे हो आपने कई movies में देखा होगा और हमारे Indian Bollywood में तो यह बहुत ज़्यादा famous है कि hero मरते दम तक लड़ते रहते हैं और last में वो जिच जाते है बट author कहते है अगर आप बहुत ज़्यादा कमजोर हो गया हो अपने दुस्मन के सामने तो कोई जरुवत नहीं है उससे लड़ने की बस simply उससे surrender कर दो या फिर उसके side में हो जाओ अब ऐसे में आपको time मिल जाएगा थोड़ा recover करने के लिए या फिर आप wait कर सकते हो कि उनकी power कब खतम हो या फिर बीन लड़े चलाकी से उसकी army को धीरे धीरे कमजोर कर सकते हो तो power का 22 यह यह कहता है कि अगर आप कमजोर हो गये हो अपने दुस्मन के सामने तो उसके साथ लड़ने की जरुवत नहीं है बस surrender कर दो उसके साथ हो जाओ और wait करो उसकी power को खतम होने का या फिर चलाकी से उसे धीरे-धीरे खतम करती जाओ तो अपने ego को हटाओ और surrender कर दो यह इससे better है कि आप मढ जाओ लाव नमबर 23 Concentrate your focus अगर आप किसी 10 चीज पे एक साथ focus करते हो तो ऐसे में आप एक भी काम नहीं कर पाओगे लेकिन अगर आप अपना पूरा attention पूरा focus किसी एक काम पे लगा दो तो साथ कोई भी चीज impossible नहीं है और दुनिया में ऐसे हजारों example है जिससे लोगों ने यह साबित किया है तो किसी एक काम पे तब तक concentrate करते रहो जब तक वो काम पूरा नहों हो जाए लॉटर कहते हैं आपको एक quarteriard बना चाहिए मतलब एक धरबारी और ऐसा उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि quarteriard अच्छी तरीके से सुनते है देखते है और अपने दुस्मन से भी प्यात से हस के बात करते है वो कभी भी उन लोगों को टोकता नहीं है जो power में है और इसलिए वो लोगों का चाहिता बना रहता है जिससे लोग उसे पसंद करते है अगर मैं present की time के बात करूँ तो author का मतलब है कि आपको market की पूरी knowledge होनी चाहिए जिस भी field में आप काम कर रहे हो आप उसे देखो, समझो, हस के बात करो जितने हो सके उतने contact बनाओ और अपने field के powerful लोगों से सीखो ना कि उन्हें advice दो कि उन्हें क्या करना चाहिए क्योंकि कभी भी एक मामूली दरबारी राजा को ये नहीं बताएगा कि उसे क्या करना चाहिए आप भले ही बहुत बोर इंसान हो अपने field में बहुत ही serious हो लेकिन अगर आप society में लोगों का attention grab नहीं कर सकते तो लोग आपको बुला देंगे और समय आने पर कोई भी आपकी मदद के लिए खड़ा नहीं होगा अथरी से इस तरह कहते हैं कि आपको एक बहुत अच्छा actor होना चाहिए जैसे actor फिल्मों में acting करते हैं उसी तरह आपको real life में भी acting करना चाहिए अपने आपको एक ऐसा character बना लो जिसका sense of humor बहुत अच्छा हो जिसे लोग पसंद करते हो यह दूसरों को हसाता हो और ऐसे में आप खुद भी यह feel कर पाऊगे कि आपको एक नह जन्म हुआ है आप अपने आपको recreate कर सकते हो और यह law आपको society में बहुत powerful बनाती है law number 26 keep your hand clean means दोस्तों ऐसा हो सकता है कि आप एक बहुत ही बढ़माज टाइप की इंसान हो लेकिन आपको यह बात हमेसा चुपाने चाहिए कि आपने कोई भी crime किया है आपको हमेसा यह सोकना चाहिए कि आप बहुत ही सरीफ इंसान हो क्योंकि अगर लोगों को लगता है कि आपकी intention गलत है या आपने past में कोई गलत काम किया है तो लोग आप पर ट्रस्ट नहीं करते साथ साथ आपसे डरने लगते है और actual में आप powerful तब नहीं होते जब लोग आपसे डरते है आप powerful तब होते हो जब आप लोगों से गीरे रहते हो सभी लोग आपको पसंद करते हैं और आपकी help के लिए हमिशा खड़े रहते हैं तो always keep your hand clean इस law का use तो आप daily life में देखी रहे हो कि किस तरह politician पबलिक को ये विश्वास दिलाती है कि अगर वो जीत गया तो वो पबलिक के लिए महसाई चीजे करने का वादा करती है Normally actors और politicians लोगों को असानी से manipulate कर लेते हैं उनके mind में culture का एक belief पैदा करके जिसकी वज़े से लोगों को ये भरूसा हो जाता है और वो लोगों से अपना काम करवा लेते हैं तो author कहते हैं कि आपको लोगों के mind में एक ऐसा belief एक culture पैदा करना होगा जिससे सारी audience आपके पास आजाए और आपकी मदद कर सके Law No.28 Interaction with boldness दोस्तो author कहते हैं अगर आपको किसी काम को करने से पहले उस पर confirm नहीं हो या आपको doubt है तो उस काम को मत करो क्योंकि अगर आप अपने doubtful mind से उस काम को करते भी हो तो आप उसमें अपना 100% नहीं दे पाओगे तो ज़्यादा अच्छा ये होगा कि आप सरसे पहले उस doubt को खतम करो उस काम को करने से पहले उस से related अच्छे से information लो Law No.29 Plan all the way to the end आपको हमेसा अपने end goal के बारे में पता होना चीए कि actual में आपको रुखना कहा है अगर आपका एक goal है जिसमें आपने limit नहीं लगाई है deadline नहीं दिया है तो आपकी productivity उस काम में खतम हो जाएगी तो हमेसा ये plan करके रखो कि आपने कहां से start किया है आपको कहां जाना है और कहां पे रुखना है ये किसी भी चीज को achieve करने के लिए बहुत ज़्याद ज़रूरी है क्योंकि अगर आप अपने life में लगातार काम के जा रहे हो और आपको पता ही नहीं है कि कहां पे रुखना है तो इससे लोग आपको बेवकुफ समझेंगे और power तो दूर की बात पावर मेरेने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों को ये देखाओ कि आप हमेशा से इतने ही powerful थे क्योंकि अगर लोग ये जान जाएंगे कि आप भी पहले कमजोर थे और धीरे-धीरे अपने practice के साथ अपने आपको सुधार है तो साथ वो भी wish करेंगे कि वो भी आपकी तरह बने तो author इस बात को इस तरह से कहता है कि आपको powerful बनने के लिए ये दिखाना चीए कि आपको पहले से ही सब कुछ मिल गया मतलब आप God gifted हो आपके पास God gifted talent था और जो भी आपने अपने लाइफ में अचीव किया उसके लिए आपको ज़्यादा मेहनद करने की जरुरत नहीं पड़ी इससे लोग आपकी powerful side को देख पाएंगे और उनके mind में ये belief आएगा कि आपकी तरह बनना बहुत मुस्किल है अगर आप कोई ऐसी situation create कर दो जिससे आपके सामने वाले को लगे कि उसके पास कोई option तो है लेकिन कोई भी option को चुनने पर आपका ही फायदा हो इससे ना तो लोग आप पे सक करेंगे लेकिन उसका पूरा फायदा आपको ही होगा जब भी आप किसी को कोई option देते हो तो सामने वाले को लगता है कि वो अपने control पर है लेकिन आप उसे अपने हिसाब से manipulate कर सकते हो ऐसे option देखे जिस option में उनसे ज़्यादा आपको फायदा हो और ऐसे में वो आपको blame भी नहीं कर सकते कि आपने उनके साथ चलाकी की क्योंकि किसी भी option को चुनने का decision तो उनहीं के पास था Law No.32 Play to people fantasies हर इंसान की अपनी एक imaginary दुनिया होती है जिसमें उसकी कुछ fantasies, कुछ dreams होते हैं जिसे वो reality में convert करना चाहते हैं लेकिन वो कभी-कभी इतनी ज़्यादे unrealistic होती है कि उसे reality में convert करना nearly impossible होता है तो ऐसे में आप सिर्फ उनके साथ खेल के मतलब उनकी fantasies और उनकी imagination पर believe करके उनका trust gain कर सकते हो तो दोस्तों आज दूसरों की fantasies को जानके उने अपने लिए यूज़ कर सकते हो चाहे वो आपका कितना भी बड़ा दुस्मन क्यों नहों अगर आप लोगों की fantasies को जानकी उसे अपने लिए यूज़ कर सकते हो तो आप उसे अराम से हराप आउए law no.33 discover each man thumbscrew law no.34 be royal in your own fashion act like a king to be treated like one देखो एक quote है कि आप जैसा treat लोगों को करते हो लोग भी आपको वैसे ही treat करते है और ये आपके लिए भी सही है कि आप जैसा treat अपने आपको करते हो लोग भी आपको वैसे ही treat करते है अगर आप अपने आपको कमजोर समझते हो वीक समझते हो और बार बार अपने आपको underestimate करते हो तो लोगों को भी यह आदत हो जाएगी आपको underestimate करने की लेकिन अगर आप अपने आपको एक राजा की तरह एक brave man की तरह treat करते हो तो लोगों की view में भी आपकी ऐसे ही image बनेगी तो पहले powerful बनने के लिए आपको powerful feel करना पड़ेगा यह feel करना पड़ेगा कि आप actual में powerful हो जिससे सभी आपको powerful भी माने law no.35 master the act of timing अपने life में अपने time की importance समझना बहुत ज़्यदा important है लेकिन तब भी आपको हमेसा patience रखना चाहिए अगर आप बार-बार किसी काम में हरबड़ी करते हो तो या तो वो काम खराब हो जाएगा या तो आपको उस काम के इतनी जाले result नहीं मिलेंगे जितना उस काम के आपको result मिलने चाहिए तो कभी भी हरबड़ी में मत रहो हर काम को करने का एक सही समय होता है तो उस काम को उसी टाइम पर कम्प्लीट करो अपने टाइम बचाने के लिए कभी भी किसी काम में हरबड़ी मत करो इससे स्तिर्फ आपका घाटा होगा दोस्तो अगर मैं इसे अपने पॉइंट एफ सको हो तो आपको एक एक एक्जामपल देता हूँ अक्सर क्या होता है कई यूटूबर्स होते हैं जिनकी बहुत अच्छी फैन फाल्विंग होती है लेकिन उन्ही फैन फाल्विंग में से कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो उन यूटूबर्स को पसंद नहीं करते और फिर वीडियोस डिसलाइक करते हैं और बैट कमेंट भी करते हैं तो फिर ऐसे में अगर आप उनके कमेंट के अंसर करते हो तो इससे उनकी पावर और बढ़ती है और आप रिपलाई देने के चक्कर में कुछ ऐसा भी बोल जाते हो जिससे आपके हेटर्स और भी जादा बढ़ जाते हैं तो इस बात का हमेस्ता ध्यां रखो कि कभी भी फाल्तू की चीज़ों पे फोकस मत करो क्योंकि जब आप किसी फाल्तू कमेंट पे रिपलाई देते हो तो indirectly आप उसकी पावर को बढ़ा रहे होते हो ऐसे टाइम पे इग्नॉर करना सबसे बेस्ट रिवेंज होते है तो लाइफ में ऐसे कई सिच्विशन आएंगी जब आपको लोग बुरा भला कहेंगे तो ऐसे में आपको सभी से लड़ना नहीं बस उन्हें इग्नॉर करना है क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि लोग अपने आपको सहीं साबित करने के लिए अपने इमेज लोगों के सामने और भी ज़्यादा खराब कर लेते हैं और मैंने जैसे पहले ही कहा था कि reputation is the most important thing law number 37 create compelling spectacles जो लोग sword सराबा करते हैं मतलब event कराते हैं grand party देते हैं वो अफसर जादा कर लोगों के attention को grab कर लेते हैं मतलब power में रहने के लिए ये बात तो तय है कि आपको कुछ ऐसा करने की जरूरत है जिससे सारे लोगों के attention आप पे रहे सायद इसलिए पुराने जमाने में राजा लोगों के attention को पाने के लिए उश्व, खेल और मनेरंजन कराती रहते थे ताकि लोग उन्हें याद रखे और वो सारे लोगों का attention grab कर ले law number 38 think as you like but behave like other लोग उन लोगों को पसंद बिलकुल नहीं करते जो उन लोगों से अलग सोचते है तो कोशिस करो कि आप लोगों के हां में हां मिला सको तो कि अगर आप लोगों से argument करते हो या उनसे कहते हो कि नहीं तुम गलत हो तो इससे लोग आप से दूर होए लगेंगे या तो लोग आप से argument करेंगे या लोग आपको ignore करने की कोसिस करेंगे तो इसे लिए author कहते है आप जैसा सोचते हो वैसा सोचो लेकिन हमेशा ये सो करो कि आप दूसरों से भी agree हो अपने ideas, अपनी creativity, स्रिफ अपने पास रखो, अगर लोग उससे agree नहीं करते तो कोई जरूरत नहीं है लोगों को ये बात बताने की लोगों को स्रिफ वही चीज अच्छी लगती है जो वो खुद मानते है law number 39 stir up water to catch fish दोस्तो अगर आप बीना लड़े पूरी वार जीश सकते हो तो क्या जरूरत है आप खुद ही जाके लड़ो इसी तरह आप अराम से खुद सांत रहते हुए अपनी एनिमेंस को घुसस दिला के उसे मजबूर कर सकते हो कि वो गलाड डिसिजन ले उसके एंगर और उसके इमोशन को कंट्रोल करके क्योंकि लोग इमोशनल क्रिचर होते हैं चाहे कोई भी इंसान कितना भी पाउरफुल ये स्माट क्यों नहों अगर आप उसके इमोशन को मतलब उन्हें गुसस दिला सकते हो तो आप उस जंग को जीश सकते हो दोस्तो हर दोस्ती के पीछे कोई न कोई मकसद होता है अगर कोई अंजान इंसान आपसे अचानक सही बहुत क्लोज हो रहा है या फ्रेंडली हो रहा है तो समझ जा उसका कोई न कोई बेनिफिट ज़रूर है और फ्री लंच से मेरा मतलब है कि कोई इंसान अभी आपको खुस करके फ्री लंच देखे या किसी भी तरह आपको इनाम देखे आपकी इमोशन के साथ खेलने की खोशित तो नहीं कर रहा है जिससे वो आपका फीचर में वेलिफिट ले सके तो इन सब चीजों को धरूर ध्यार रखो क्योंकि इससे लोग आपको कंट्रोल कर सकते है एक एकजामपल से आपको समझाता हूँ कि सचिन तेंदुलकर ने जितने भी रिकॉर्ड्स बना ले तब भी लोग उनकी इतनी इजत नहीं करेंगे जितने वो उनके फादर के करते है क्योंकि ऐसा करने के लिए उनके बेटे को उनके डबल रिकॉर्ड्स और उनसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी तो ऑफर कहते है कभी इस सक्सेस्फुल लोगों की रहा में मत चलो यह थोड़ा सा गलत जरूर साउंड करता है लेकिन यह सही है कि अगर आप सक्सेस्फुल लोगों को देखके कि वो अपने फिल्ड में बहुत सक्सेस्फुल है आप भी उसी फिल्ड में जाने की कोसिस करते हो तो आप बुई तरह से फिल्ड हो जाओगी क्योंकि इसके लिए आपको दबल से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी तो ऑथर कहते हैं आपको अपना रस्ता खुद चुनना चाहिए वो मत करो जो आपके पैरेंस कर रहे हैं अपने पैशन को फॉलो करो और अपना रास्ता खुद बनाओ अपने उस फिल्ड में मार्श्री अचीव करो ताकि लोग आपको किसी से कंपैर ना कर सके ना ही आपके फैमिली वाले से ना ही दुनिया में किसी से मैं फैमिली बिजनेस होते हुए भी यूटूब में सिर्फ इसलिए आया ताकि मैं अपनी रहा बना सकूँ अपना कुछ क्रियेट कर सकूँ और अपने लाइफ की 100% रिस्पॉसिपलिटी ले सकूँ लोर नमबर 42 इसलिए फैमिली बिजनेस होते हैं एक बॉस होते हैं जिसके कंट्रोल में ही सारे लोग होते हैं तो आथर कहते हैं उस इनसान को ढूंडो उस पर अटेक करो और उसे अपने कंट्रोल में लाओ तो बाकी सारे लोग भी आपके कंट्रोल में आ जाएंगे अब अटेक करने का मतलब स्रेफ फाइट से नहीं है बलकि उसे इमोशनली कंट्रोल करो उससे दोस्ती करो उससे फैमिली जैसा रिलेशन बनाओ अगर उस फील्ड में आपको पाउरफुल होना है तो यह करना बहुत ज़रूरी है लोगों को आप इस तरह से उस पात को बता सकते हो कि लोग उस काम को करने के लिए इंटरस्टेड हो और ऐसा करके आप उन्हें कोई भी काम करवा सकते हो आप लोगों की सिंपल साइकोलोजी को समझ के उन्हें अपने लिए यूज़ कर सकते हो जोकि साइकोलोजी की समझते ही आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि वो सोचते कैसे है उनकी वीक पॉइंट्स क्या है फॉर एक्जामपल अगर आप अपने दोस्त को किसी कॉंसर्ट में ले जाना चाहते हो और ऐसे में आप उसे फोर्स करते हो तो वो कोई ना कोई बहाना बना के वहाँ से निकल जरूर जाएगा लेकिन अगर आप उसकी सामने उस कॉंसर्ट की इतनी तारीफ करो कि ये उसके माइंड में एक इमोशन क्रियेट कर दे तो खुद आपको फोर्स करें इस कॉंसर्ट में जाने के लिए तो आप इसी तरह अपने दोस्तों और अपने दुस्मनों से भी अपने लिए कुछ अच्छा काम करवा सकते हो दोस्तो अगर आप किसी के साथ प्ले कर रहे हो किसी के साथ खेल रहे हो और अगर आप चाहते हो कि आप उनकी strategies को समझ लो तो आपको उन्हें manipulate करना होगा बिल्कुल वही करो जो वो कर रहे हैं एक आयने की तरह इससे वो आपकी strategies को तो नहीं समझ पाएंगे लेकिन वो ये बात मानने लगेंगे कि आप कमजोर हो और ऐसे मों कोई न कोई गलती ऐसे ज़रूर कर देंगे जिससे आप उनकी strategies को समझ जाओ क्योंकि अगर आप exactly वही करते हो जो आपका दुस्मन कर रहा है तो वो ये बात समझ ही नहीं पाता कि इसका मकसद क्या है या फिर वो आपको totally ignore करने की कोसिस करता है हर इंसान के लिए changes बहुत ज़रूरी होते हैं और ये changes हमारे life में ज़रूर आएंगे तेकिन हम daily जो भी करते हैं उसमें हमारे आदेते बहुत ही बड़ा role play करती है और ऐसे में अगर हमने कोई बड़ा decision ले लिया किसी बड़े change के लिए तो हम उसे नहीं कर पाएंगे इसलिए step by step चलो छोड़े छोड़े decision लो अगर आप एक साथ ही एक ही दिन में ज़्यादा पढ़के या ज़्यादा exercise करके class में top करने की ये muscles build करने की कोसिस करोगे तो इससे आपके body में और भी ज़्यादा injury आ जागी तो कभी भी ये मत सोचो कि आप एक ही दिन में बड़ा decision लेके अपनी life में बहुत बड़ा change ला लोगे changes कभी भी एक साथ नहीं आते वो धीरे धीरे करके step by step चलके आते हैं कोसिस करो छोड़े छोड़े step लो क्योंकि इसके लिए आपको ज़्यादा effort लगा रहे की भी ज़रुवत नहीं पड़ेगी law number 46 never appear to perfect दोस्तों इस दुनिया में कोई भी perfect नहीं है लेकिन हर इनसान यही देखाना चाहता है कि वो बिल्कुल perfect है उसने अपने life में कोई भी गलतिया नहीं की है लेकिन ऐसे में अगर आप so करते हो कि आप बिल्कुल perfect हो तो ऐसे में आप अपने कई दुस्मन बना लोगे और यह बिल्कुल आम सी बात है कि जब लोग देखते हैं कि हमारे आसपास कोई ऐसा इंसान है जो बहुत perfect है और जिसने अपने life में कभी कोई गलती नहीं की तो अपसर लोग उससे जलने लगते हैं और उसे नीचे दिखाने की कोसिस करते रहते हैं तो कभी कभी अपनी छोटी मोटी गलतिया लोगों को सो कर दो जिससे लोग आपको भी अपनी तरही माने और लोग आपको सिखाने की कोशिस करें जिससे आप उनका belief गेन कर लो बहुत साहे लोग इस दुनिया में successful होना चाहते हैं येकिन success अपने आप में ही एक exam की तरह है ये बड़ी बात नहीं कि आप successful होते हो या नहीं important तो यह है कि आप उस success को कितने time तक maintain कर सकते हो तो हमेशे ये बात याद रखो कि आप जितने भी बड़ी successful हुए हो दुनिया में ऐसे कड़ोडों लोग है जो आप से भी अच्छे position में है और अपने life में और आगे बढ़ने के लिए वो लगता सीखते जा रहे हैं और society में अपने आपको powerful बनाते जा रहे हैं कभी भी आप अपने आपको इतना simple और इतना same मत बनाओ कि लोग आपकी strategies को समझ जाए आप हमेशा कोई ऐसे moves और ऐसे plans बनाओ जिससे लोगों ने expect भी नहीं किया हो कि आप next क्या करने वाले हो ये बात बहुत ज्यादा important है कि अगर लोग आपको assume कर सकते है कि आपका next move क्या है तो आप दुनिया में बहुत ज्यादा कमजोर हो जाओगे क्योंकि दुनिया में ऐसे बहुत ज्यादा लोग है जो आपकी benefit लेने के लिए आपके advantage उठाने के लिए ready है तो कोईसिस करो कि आप कुछ ऐसा act करो जिससे कोई भी इनसान आपको assume ना कर पै कि आप करने क्यावाले हो